नमस्कार and welcome you all to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently ये जो रिपोर्ट है ये आग की तरह हर जगह फैल गई है। लोग सोशल मीडिया में इसके बारे में बात कर रहे हैं कि क्या भारत अब एक चार ट्रिलियन यू एस डॉलर्स की इकोनॉमी बन चुका है। यहाँ पे आप देख पाओगे इससे रिलेटेड वेरियस आर्टिकल्स आज के समय पब्लिश किए जा रहे हैं। India की जो जी डी पी है पहली बार इतिहास में पहली बार चार Trillion डॉलर्स को क्रॉस कर चुकी है। ये एक और आर्टिकल आ गया आपके सामने, ये एक और आर्टिकल है। और आप अगर ट्विटर पे जाओगे या इसको जो एक्स डॉट कॉम कहते हैं आज के समय, वहां पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक स्क्रीनशॉट लेकर ना लगातार बहुत से लोग ट्वीट कर रहे हैं। ना इधर आप देख पाओगे गौतम अडानी की ट्वीट है, ये कह रहे हैं कि कांग्रेचुलेशंस India, बहुत ही जल्द हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएंगे। नीचे यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो स्क्रीनशॉट है ना जी डी पी लाइव का, ये बहुत लोग शेयर कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो नंबर है ना, ये नोटिस करिए, ये India का दिख रहा है फोर Trillion. ये नंबर देखकर लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं क्योंकि पहली बार है जब ये आंकड़ा India ने क्रॉस किया है अपनी हिस्ट्री में, I mean independent India की हिस्ट्री में, कि फोर Trillion डॉलर के भी हम आगे निकल गए in terms of nominal G D P. लगातार आप देखोगे इस पर बहुत से लोग ट्वीट कर रहे हैं। ना हालांकि मैं ये ऐड कर दूं कि ये जो स्क्रीनशॉट है ये एक यूट्यूब चैनल का है, इनका डेटा मुझे पता नहीं कहां से आता है यूट्यूब चैनल का, ये कहां से ये लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं इसकी। मगर विकिपीडिया पे अगर हम देखें, क्योंकि विकिपीडिया पे काफ़ी बार ये लोग I am F का, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का लेटेस्ट डेटा होता है ना, ये जल्दी से अपडेट करके दिखाते हैं। वहां पे भी आप नोट करोगे तो भारत को I am F forecast के अंडर एक चार Trillion डॉलर की इकोनॉमी दिखाया हुआ है। यहाँ पे आप नोट कर पाएंगे जर्मनी, जापान के नीचे पांचवें स्पॉट पे आपको मिल जाएगा India. अब यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन आएगा कि क्या ये सब फिर ठीक है, क्या जेन्युइनली India अब एक चार Trillion डॉलर की इकोनॉमी बन चुका है? वेल, देखो इशू यहाँ पर यह है कि आप इसे ना हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते, क्योंकि I am F का भी जो डेटा यहाँ पे आप देखोगे ना तो उसमें आपको दिख जाएगा फोरकास्ट, मतलब कि आने वाले समय में ये जो आंकड़ा है यहाँ पर चार ट्रिलियन का, यहाँ पे India पहुंचा हुआ होगा। और I am F की आप अगर ऑफिशियल वेबसाइट भी देखो, इधर यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ I am F की ऑफिशियल वेबसाइट, ये डेटा बहुत ईजिली अवेलेबल है। I am F की वेबसाइट पे जाओ, वहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक डेटाबेस देखो और उधर यहाँ पे आप देख पाओगे ये सारी जो कंट्रीज का डेटा है, यहाँ पे डेनमार्क, चाइना, यू एस सब का डेटा आपको मिल जाएगा। कंट्रोल प्लस एफ दबाओ अगर कंप्यूटर पे हो, मोबाइल फ़ोन पे हो तो पेज पर सर्च कर लो यहाँ पर India, और ये India का डेटा आपके सामने आ जाएगा। Now India का जो डेटा है ना, अगर आपको मैं जूम इन करके दिखाऊं, यहाँ पे आप देख पाओगे दो हज़ार तेईस के लिए ये दिखा रहे हैं कि India की जो जी डी पी है ये रहेगी थ्री पॉइंट सेवन Trillion और उसके बाद दो हज़ार चौबीस में फोर पॉइंट वन Trillion हो जाएगी। नाउ दो हज़ार तेईस खत्म होने वाला है, दो हज़ार चौबीस बहुत जल्द शुरू हो जाएगा, तो पॉसिबिलिटी है कि या तो हम फोर ट्रिलियन के बहुत करीब है या तो कुछ महीने में हम फोर ट्रिलियन को हिट कर देंगे। But either way I M F forecast के हिसाब से, अगेन मैं रिपीट करूंगा, I am F forecast ये कह रहा है कि बहुत ही जल्द India एक फोर Trillion डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा। तो अभी हम बन चुके हैं फोर Trillion डॉलर इकोनॉमी, ये हंड्रेड परसेंट हम कह नहीं सकते, बट एक बात तय है, बहुत ही जल्द I am F के डेटा के हिसाब से भी आप अगर देखो दो हज़ार चौबीस में हम चार ट्रिलियन से भी आगे निकलकर four point one trillion dollar की इकोनॉमी बन जाएंगे। अब यहाँ पे आप ऐसे कुछ लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जी मैंने गूगल किया कहीं पर, वहाँ पे तो India की जो जीडीपी है ट्रिलियन डॉलर्स में दिखा रहा है, थ्री पॉइंट सेवन दिखा रहा है, कोई जी थ्री पॉइंट फाइव लिखा है। देखिए डिपेंड करता है आप कहाँ जाकर देख रहे हो, किसका डेटा देख रहे हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल वर्ल्ड बैंक की अगर मैं बात करूँ ना, वर्ल्ड बैंक कछुए की तरह अपना डेटा अपडेट करता है लिटरली। यहाँ पर भी आप देखो वर्ल्ड बैंक आज भी ना दो हज़ार बाईस का जो डेटा है वो हर जगह पब्लिश कराता है अपने सोर्सेज से। तो दो हज़ार बाईस के डेटा के हिसाब से India की जो इकोनॉमी है आपको थ्री पॉइंट थ्री ट्रिलियन दिख जाएगी। ना वर्ल्ड बैंक बहुत पीछे रहता है, I am F हल्का सा आप कह लीजिए थोड़ा सा प्रिडिक्शन पे काम करता है, फोरकास्ट पे काम करता है। तो हमारे पास देखो, अब जैसे मान लो कोई यूट्यूब चैनल है, ठीक है, world affairs मान लो, world affairs के कितने सब्सक्राइबर्स है ना, इसका एक लाइव काउंट भी मैं आपको दिखा दूंगा कि जी अभी कितने सब्सक्राइबर ऐड हुए हैं, कितने लोगों ने सब्सक्राइब किया, नंबर्स कैसे बढ़ रहे हैं। ऐसा कोई लाइव काउंटर जीडीपी के लिए नहीं होता। जीडीपी आप कैलकुलेट करते हैं, इसका एक फॉर्मूला होता है। ये जो आपकी क्वार्टरली ग्रोथ है उसका काफी बड़ा इंपैक्ट पड़ता है आपके एनुअल जीडीपी नंबर्स पे। तो आप अचानक से नहीं कह सकते कि अभी जीडीपी क्या है। मतलब आप किसी से ये पूछो कि आज ही उन्नीस तारीख है, India की आज जीडीपी क्या है, फिर तीस तारीख में जीडीपी क्या होगी, तो ऐसी पिन पॉइंट एक्यूरेसी से जीडीपी कैलकुलेट करना काफ़ी मुश्किल होता है। यूजुअली जब फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है या फिर एक साल खत्म होता है तब ज़्यादा एक्यूरेटली आप बता पाते हो कि एक देश की जो जीडीपी है ये कहाँ तक पहुंच चुकी है। बट I am F ने इस बात के संकेत दे दिए हैं, India has arrived, India बिल्कुल अब आ चुका है और India की ग्रैंड एंट्री होने वाली है चार Trillion डॉलर इकोनॉमी वाले एक ऐसे स्पेशल क्लब में जहां पर कंट्रीज की चार Trillion डॉलर से भी ऊपर की इकोनॉमी होती है। बट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखें। India में देखिए, मैं ये कहूँगा हम बहुत ज़्यादा इमोशनल लोग हैं। हम जब खुश होते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं, जब दुखी होते हैं तो बहुत ज़्यादा हम निराश भी हो जाते हैं। तो अब फॉर एग्जाम्पल अभी जो ये न्यूज़ चल रही है, इसी बीच मैंने कई आर्टिकल देखे, वहाँ पर लिखा है कि अब भारत बना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। नहीं बना, अभी नहीं बने। I mean look, हम बनने वाले हैं बहुत जल्द, बट अभी भी India फोर्थ स्पॉट पे है। जापान को डीथ्रोन करना इतना आसान नहीं होगा। दो हज़ार चौबीस में देखना होगा, अगर जापान की इकोनॉमी ज़्यादा रिसेशन में चली जाती है तो India को एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी फोर्थ स्पॉट पे आने की। बट अभी भी काफ़ी ग्रोथ हमको दिखानी बाकी है। India के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस फाइनेंशियल ईयर में जो हमसे एक्सपेक्टेशन है कि जो हमारी ग्रोथ रेट है ये सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के ऊपर जाएगी, ये हमें बरकरार रखना होगा और बिल्कुल इवेंचुअली हम फोर्थ स्पॉट पे आ जाएंगे। और जब हम वहाँ पे पहुँचेंगे मैं आपके लिए एक अपडेटेड प्रॉपर सोर्सेज के साथ फैक्चुअल वीडियो फिर से लेके आऊँगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मुझे देखना है कि कितने लोग इसका आंसर कर पाएंगे। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इनमें से किस कंट्री का नाम न्यूज़ में आता है जब रवांडा प्लान की बात होती है, कि इस कंट्री का जो रवांडा प्लान है ये बड़ा कंट्रोवर्शियल है, ये कंट्री रवांडा में बहुत कुछ करने वाली है। तो बताइए, ये है यहाँ पे आपकी options U S A, U K, China, Russia. Google कर लोगे वैसे रवांडा प्लान बहुत ही आसानी से समझ जाओगे कि क्या इशू है, पर मैं देखना चाहता हूँ कि कितने लोग खुद इसका आंसर कर पाएंगे। तो कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट करिए क्वेश्चन। मेरे पास खुद चैनल का एक्सेस होता नहीं है, मैं कोशिश करूंगा कि unacademy की जो टीम है जो लोग सही आंसर दे रहे हैं उनको हार्ड भी दे दे। और unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय, ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट डिस्काउंट। तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे, आप यहाँ पर कोर्स ओपन करके you can use the code P D ten और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.